नमस्कार, NEWS@9 प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं amrit upadhyay. आइए जल्दी से देखें आज के हेडलाइंस। BAL GANGADHAR TILAK की जयंती, स्वराज के लिए मिले प्रसिद्धि, होम रूल लीग की स्थापना में अहम योगदान। राजस्थान सरकार लाई एक और अहम बिल, GIG WORKERS को देगी सुरक्षा, सोशल सिक्योरिटी से वंचित है गिग economy. और ग्रीस के RHODES आइलैंड में वाइल्ड फायर, पर्यटकों को सुरक्षित निकाला गया बाहर, यूरोप में स्थित है ग्रीस। चलिए खबरों की शुरुआत करें। 23 जुलाई को स्वतंत्रता संग्राम सेनानी BAL GANGADHAR TILAK की जयंती मनाई गई। इस मौके पर देश के नेताओं ने उन्हें श्रद्धांजलि दी। उनका जन्म 23 जुलाई 1856 को महाराष्ट्र के रत्नागिरी में हुआ था। लाला लाजपत राय, BAL GANGADHAR TILAK और विपिन चंद्र पाल को लाल बाल पाल के नाम से जाना जाता था। BAL GANGADHAR TILAK ने नारा दिया था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। उन्हें साल 1916 में कांग्रेस के दो धड़ों, नरम दल और गरम दल के बीच समझौता कराने के लिए जाना जाता है। अप्रैल 1916 में ही उन्होंने होम रूल लीग की स्थापना की। गौरतलब है कि होम रूल लीग की स्थापना की योजना मूल तौर पर एनी बेसेंट की थी, जहां BAL GANGADHAR TILAK की होम रूल लीग का कार्यक्षेत्र कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रांत और बरार था, वहीं शेष भारत एनी बेसेंट के कार्यक्षेत्र में था। वे पहले ऐसे राष्ट्रवादी नेता माने जाते हैं जिन्होंने जनता से नजदीक का संबंध बनाने का प्रयास किया। इस मामले में वे महात्मा गांधी के अग्रगामी थे। उन्होंने दक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना भी की थी। ब्रिटिश लेखक वैलेंटाइन शिरोल ने उन्हें भारतीय असंतोष का जनक कहा था। उन्होंने केसरी और मराठा जैसे अखबारों की शुरुआत की। उनकी प्रमुख पुस्तकों में the Arctic home in the Vedas शामिल है। उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में एकता लाने के लिए प्रतीक के तौर पर गणेश और शिवाजी उत्सव को बड़े स्तर पर मनाना शुरू किया। ब्रिटिश सरकार ने उन पर सेडिशन के चार्जेस लगाए, जिसके लिए उन्हें वर्तमान म्यांमार की मांडले जेल में 6 साल की सजा काटनी पड़ी थी। यहीं पर उन्होंने अपनी पुस्तक गीता रहस्य लिखी थी। ग्रीस के आइलैंड RHODES में वाइल्ड फायर के चलते पर्यटकों और स्थानीय निवासियों को वहां से बाहर निकाला गया है। ग्रीस अथॉरिटीज के मुताबिक ये वहां हुए अब तक के इवैक्यूएशन यानी निकासी में सबसे बड़ा ऑपरेशन है। अभी तक हासिल खबर के मुताबिक कोई कैजुअल्टी दर्ज नहीं की गई है। ग्रीस यूरोप का दक्षिणतम देश है। इसका आधिकारिक नाम हेलेनिक रिपब्लिक है। ग्रीस की तटरेखा यूरोप में सबसे लंबी है। ग्रीस के पूर्व में एजियन सी, पश्चिम में आयोनियन सी और दक्षिण में भूमध्य सागर स्थित है। ये देश अपनी स्थलीय सीमा अल्बानिया, बुल्गारिया, तुर्की और नॉर्थ मकदूनिया से साझा करता है।
माउंट ओलंपस ग्रीस का सबसे ऊंचा पर्वत है। प्राचीन ग्रीस के लोग इसे होम ऑफ गॉड्स की संज्ञा देते थे। ग्रीस की संसद को विली कहते हैं। संसद में 300 सदस्यों वाला एक ही सदन है। ग्रीस साल 1981 से यूरोपियन यूनियन का हिस्सा है। ग्रीस अपने प्राचीन दार्शनिक प्लेटो, सुकरात, अरस्तु और पाइथागोरस के लिए प्रसिद्ध है। पश्चिम में ग्रीस को लोकतंत्र की जन्मभूमि के तौर पर जानते हैं। ग्रीक्स को ओलंपिक गेम्स और थिएटर के आविष्कार के लिए भी जाना जाता है। भारत और ग्रीस के कूटनीतिक रिश्ते साल 1950 से हैं। दोनों ही देश यूएन रिफॉर्म और साइप्रस के मुद्दे पर एक राय रखते हैं। आइए आगे बढ़ें, उसके पहले आप सबके लिए ज़रूरी सूचना। StudyIQ IAS Hindi की टीम पी टू आई यानी प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैच शुरू कर चुकी है। नए बैच की शुरुआत 22 जुलाई 2023 से शाम को 6 बजे हो चुकी है। ये बैच हिंदी के अलावा इंग्लिश और इंग्लिश तीनों भाषाओं में एक ही समय पर शुरू किया जा रहा है। बैच में एडमिशन लेने की लास्ट डेट 31 जुलाई 2023 है। कोर्स की सबसे बड़ी खासियत है कि प्रीलिम्स क्लियर करने वाले स्टूडेंट्स के लिए StudyIQ की तरफ से निःशुल्क आवासीय सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। इस दौरान आपके मेंस की पूरी तैयारी कराई जाएगी। साथ ही इंटरव्यू में डैफ का वन टू वन एनालिसिस भी इस कोर्स में शामिल है। कोर्स में डिस्काउंट हासिल करने के लिए आपको अमृत लाइव कोड यूज़ करना है। इससे ये कोर्स आपको केवल उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में हासिल हो सकेगा। कोर्स के संबंध में ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक कर लीजिए। MOSPI यानी ministry of statistics and programme implementation ने MPLADS योजना के संबंध में संसद में जानकारी पेश की। MPLADS की नई गाइडलाइंस के मुताबिक MPLADS के फंड को शिक्षा से जुड़े आईटी सिस्टम्स के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। MPLADS यानी members of parliament local area development scheme को लागू करने की जिम्मेदारी MOSPI के members of parliament local area development division के पास है। योजना के तहत सांसदों को हर साल 5 करोड़ रुपए की राशि आवंटित की जाती है। इस फंड के उपयोग में सांसद अपनी पसंद के कार्यों के लिए सिफारिश कर सकते हैं। लोकसभा सांसद अपने संसदीय क्षेत्र में जिला प्राधिकरण को खर्च की सलाह देते हैं। वहीं राज्यसभा सांसदों द्वारा इस राशि के प्रयोग की सलाह उस राज्य में दी जाती है जहां से वे चुने गए हैं। वहीं राज्यसभा और लोकसभा के मनोनीत सांसद पूरे देश भर में कहीं भी कार्य की सिफारिश कर सकते हैं। राजस्थान असेंबली ने Rajasthan platform based gig workers registration and welfare bill पारित किया है। ये बिल GIG WORKERS के कुछ अधिकारों को सुनिश्चित करने की बात करता है। इनमें सामाजिक सुरक्षाओं तक पहुंच, राज्य में रजिस्टर्ड होना और शिकायतों को सुना जाना जैसे अधिकार शामिल हैं। बिल में GIG WORKERS वेलफेयर बोर्ड के गठन की बात कही गई है। इसके अलावा एग्रीगेटर्स को GIG WORKERS के कल्याण के लिए फी भी चुकानी होगी।
अगर एग्रीगेटर्स ऐसा करने में फेल होते हैं तो 12 परसेंट सालाना ब्याज की दर से पेनाल्टी चुकानी होगी। सामाजिक कार्यकर्ताओं द्वारा इस कदम को ऐतिहासिक बताया जा रहा है। साथ ही पहली बार किसी सरकार ने खास तौर पर GIG WORKERS के प्रति ज़िम्मेदारी दिखाई है। आपको बता दें कि गिग शब्द म्यूज़िक की दुनिया से आया है, जहाँ पर परफॉर्मर्स शॉर्ट टर्म या सिंगल टाइम के लिए वेन्यू बुकिंग करते हैं, जिसे गिग्स कहा जाता है। गिग वर्कर से मतलब सर्विस सेक्टर के ऐसे एम्प्लॉयज़ से है जो कॉन्ट्रैक्ट या फ्रीलांस बेस्ड काम करते हैं। GIG WORKERS के पास कई तरह की स्वतंत्रताएँ होती हैं, जैसे वर्क फ्रॉम होम, काम के घंटे अपने मुताबिक चुनना, क्लाइंट चुनने की सहूलियत इत्यादि। इस तरह की व्यवस्था में काम करने की कई सहूलियतों के साथ चुनौतियाँ भी हैं, जैसे सामाजिक सुरक्षा योजना में शामिल ना होना, हेल्थ इंश्योरेंस, पेड लीव आदि का अभाव। बीते वक्त में जोमैटो, स्विगी, ओला जैसे प्लेटफॉर्म से जुड़े GIG WORKERS की कई समस्याएँ सामने आई। तब से ही इनके लिए विशेष कानून की मांग की जा रही है। आइए अब जल्दी से देखें आज के बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल बन सकते हैं। पहला सवाल है, members of parliament local area development scheme किस मंत्रालय के द्वारा लागू किया जाता है? संसदीय कार्य मंत्रालय, गृह मंत्रालय, वित्त मंत्रालय या फिर सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय। अगला सवाल है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। गीता रहस्य पुस्तक के लेखक BAL GANGADHAR TILAK हैं। GIG WORKERS मुख्य रूप से द्वितीयक क्षेत्र में काम करते हैं। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक न ही दो। आइए अब देखें पिछले बुलेटिन में मैंने आपसे क्या सवाल पूछे थे और उनके सही जवाब क्या हैं। पहला प्रश्न था, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने कांग्रेस के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? दादा भाई नौरोजी, व्योमेश चंद्र बनर्जी, रास बिहारी घोष या फिर ए ओ ह्यूम। सही जवाब है इसका विकल्प बी। अगला सवाल मैंने पूछा था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सीएसआर की अवधारणा कंपनीज एक्ट 2013 की धारा 135 से शासित होती है। Nuclear security index international atomic energy agency के द्वारा जारी किया जाता है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक नहीं दो। सही जवाब है विकल्प ए, केवल पहला कथन सही है। Nuclear security index nuclear threat initiative के द्वारा जारी किया जाता है। तो आज के इस बुलेटिन में इतना ही रखते हैं। आज पूछे गए सवालों का जवाब मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा और आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा ये भी ज़रूर बताइएगा। अगर आप इस बुलेटिन की पीडीएफ हासिल करना चाहते हैं तो amrit upadhyay zero zero seven Telegram channel है, जिस पर इसकी पीडीएफ आपको रोज़ाना मिलती है। ख्याल रखिए अपना, ठीक से पढ़ाई कीजिए। कल रात नौ बजे मुलाकात होगी। नमस्कार। हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।